Hello guys, welcome to science workshop, this is Kusum here. Guys, इस वीडियो में हम ultracentrifugation के बारे में पढ़ेंगे। ultracentrifugation का एक वीडियो मैं ऑलरेडी अपलोड कर चुकी हूँ, ठीक है। उसमें ultracentrifugation होता क्या है और इसका प्रिंसिपल क्या है और इसके टाइप्स कौन-कौन से हैं, जिसमें हमने एनालिटिकल ultracentrifugation के बारे में देखा था और प्रिपरेटिव ultracentrifugation के बारे में देखा था, ठीक है। सो, इस वीडियो में हम कई पॉइंट कवर करने वाले हैं, लाइक इसका instrumentation कै-, कैसे होता है, ठीक है, क्या क्या उसमें चीज़ लगी होती है और वो कैसे काम करती है, और इसके यूजेस क्या होते हैं, इसको यूज़ करते टाइम क्या क्या प्रिकॉशंस हमें रखनी चाहिए, और साथ ही साथ हम इसका प्रोसीजर देखेंगे। और प्रोसीजर में भी एनालिटिकल और प्रीपेरेटिव, और प्रीपेरेटिव में भी दो टाइप के हम देखने वाले हैं। एक तो है Density Gradient और दूसरा है Differential, ठीक है। दोनों ही टाइप के जो ultracentrifugation का प्रोसीजर है वो हम इस वीडियो में देखने वाले हैं। तो आइए स्टार्ट करते हैं। सो, ये ultracentrifugation के बारे में हमने लास्ट वीडियो में पढ़ा था। I hope सबने वो वीडियो पहले देखा होगा, अगर नहीं देखा है तो आप पहले वो जाके वीडियो देख सकते हैं, ठीक है। तो ये इस तरह से एक अल्ट्रा सेंट्रीफ्यूज मशीन दिखती है हमें, ठीक है। और प्रिंसिपल हमने लास्ट वीडियो में देख लिया था। गाइज, अगर इसका पीडीएफ आपको चाहिए तो आप मुझे Telegram चैनल पे ज्वाइन कर सकते हैं। Telegram चैनल का जो लिंक है वो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, ठीक है। तो हमने इसके टाइप्स और प्रिंसिपल को देख लिया था और इस वीडियो में अभी हम स्टार्ट करते हैं इसके instrumentation या पार्ट ऑफ अल्ट्रा सेंट्रीफ्यूज के बारे में। तो इसके अंदर गाइस सबसे पहले एक रोटर लगा होता है, ठीक है। सबसे मेन चीज़ होती है अल्ट्रा सेंट्रीफ्यूज मशीन के अंदर वो है ये रोटर। और ये रोटर क्या करता है भाई, रोटर के अंदर ही हम अपना सैंपल सेल रखते हैं, ओके। और यहाँ पे एक यूवी लाइट सोर्स लगा होता है और ये रोटर यहाँ पे लगा हुआ है और रोटर के अंदर ये यहाँ पे हमारा सैंपल सेल रखा हुआ है, ठीक है। और ये मोटर जो लगी हुई है इसकी वजह से ये रोटर क्या करता है, रोटेट करता है, ओके। इसके अंदर वैक्यूम पंप लगा होता है जो कि इसके अंदर वैक्यूम को बैलेंस बनाए रखता है, वैक्यूम क्रिएट करता है। और कूलिंग सिस्टम भी होता है, क्योंकि जैसे हमने देखा कि अल्ट्रा सेंट्रीफ्यूज के अंदर बहुत ही ज़्यादा स्पीड में क्या होता है, रोटेशन होता है, रोटर बहुत ज़्यादा स्पीड पे रोटेट करता है, तो यहाँ पे बहुत ज़्यादा ही एक्सेस अमाउंट में हीट भी जनरेट हो जाती है, जिसको बैलेंस करने के लिए यहाँ पे कूलिंग सिस्टम लगा हुआ होता है या फिर रेफ्रिजरेटिंग सिस्टम लगा होता है, ठीक है।
और यहाँ से ये जो यूवी सोर्स से लाइट हो, यहाँ से हमारे सैंपल से होते हुए ये जाएगी मिरर तक, मिरर से लाइट पाथ से होते हुए लेंस को क्रॉस करके ये डिटेक्टर तक जाएगी। और यहाँ पे हमें इस डिटेक्टर पे पूरा एनालिसिस हो जाएगा कि उसके अंदर क्या क्या प्रोसेस हो रहा है, ठीक है। अगर हम एनालिटिकल की बात करें तो एनालिटिकल अल्ट्रा सेंट्रीफ्यूज में तो हमें साथ के साथ ही हमें पता चलता रहता है कि जो अल्ट्रा सेंट्रीफ्यूज के अंदर सैंपल के अंदर ऑपरेशन के टाइम में क्या हो रहा है। जबकि प्रिपेरेटिव की बात करें तो जब पूरा प्रोसेस कंप्लीट हो जाएगा उसके बाद में हमें यहाँ पे डिटेक्टर पे यहाँ पे जो है वो पता चलेगा, ठीक है। और यहाँ पे एक ग्राफ भी बन जाता है इस तरह से, स्लीरन ऑप्टिक्स यहाँ पे यूज़ किया जाता है जिसकी वजह से ये हमें इसमें ग्राफ मिल जाता है। और ये हमारा सैंपल सेल इस तरह से लगा होता है, इसमें एयर वाला ये पार्ट है, सॉल्वेंट है यहाँ पे, ये बाउंड्री है और ये यहाँ पे सॉल्यूशन भरा हुआ है, ठीक है। तो इंस्ट्रूमेंटेशन या पार्ट ऑफ अल्ट्रा सेंट्रीफ्यूज में मेन मेन चीज़ें ये होती है जो कि अभी हमने देख ली हैं। आप यहाँ देख सकते हैं ये वाला जो पार्ट है ना, ये वाला यहाँ से ये वाला जो पार्ट है ये आगे हम थोड़ा सा जूम करके देख रहे हैं। जैसे कि एक लाइट सोर्स है, यूवी लाइट यहाँ से जाती, ये हमारा सैंपल सॉल्यूशन रखा हुआ है यहाँ पे, है ना, ये यहाँ से होते हुए आगे डिटेक्टर तक चली जाएगी। और ये रोटर क्या करता है भाई, घूमता रहता है, रोटेट करता रहता है, इसका स्पीड बहुत ज़्यादा होता है, ठीक है। सिक्सटी थाउजेंड आर पी एम से लेके one lakh fifty thousand R P M तक इसका स्पीड हो सकता है, जो कि बहुत ही ज़्यादा है। और इससे करते क्या है हम अल्ट्रा सेंट्रीफ्यूज से, बहुत स्मॉल पार्टिकल्स हैं उनको भी हम सॉल्यूशन में से सेपरेट कर सकते हैं, ठीक है। सो इंस्ट्रूमेंटेशन इसके अंदर थोड़ी थ्योरी में समझ लेते हैं। तो ultra centrifuge are provide with variety of parts and components perform different function. Ultracentrifugation के अंदर बहुत सारे पार्ट्स जो है वो लगे रहते हैं और कंपोनेंट लगे होते हैं जो कि डिफरेंट डिफरेंट फंक्शन करते हैं। ओके, सबसे मेन चीज़ क्या है इसके अंदर, रोटर है, ठीक है। अल्ट्रा सेंट्रीफ्यूज के अंदर सबसे एसेंशियल पार्ट जो है वो क्या है, रोटर है। अल्ट्रा सेंट्रीफ्यूज में तीनों टाइप के रोटर जो है वो यूज़ किए जाते हैं। तीनों टाइप के कौन कौन से रोटर भाई, एक तो वर्टिकल रोटर हो गया, स्विंगिंग बकेट रोटर हो गया और फिक्स्ड एंगल रोटर हो गया। ये तीनों टाइप के रोटर जो है वो अल्ट्रा सेंट्रीफ्यूज मशीन के अंदर यूज़ किए जाते हैं। सबसे ज़्यादा जो कॉमनली यूज़ किए जाने वाला रोटर है वो है द स्विंगिंग बकेट रोटर, ठीक है, क्योंकि ये जो है पार्टिकल्स की हाईएस्ट कंसंट्रेशन को यील्ड करता है या फिर उपज करता है। यील्ड का मतलब बनाता है हाईएस्ट कंसंट्रेशन ऑफ पार्टिकल्स, ठीक है। This is because the direction of centrifugal force in vertical rotors align with the position of the tubes.
इसके अंदर जो सेंट्रीफ्यूगल फोर्स लगता है वो ट्यूब के अंदर वर्टिकली लगता है, मतलब ठीक है, उसका डायरेक्शन जो है वो सेंट्रीफ्यूगल फोर्स का डायरेक्शन जो है वो ट्यूब के वर्टिकल पोजीशन में होता है। दैट्स वाई यहाँ पे क्या होता है कि ये हाईएस्ट कंसंट्रेशन होता है पार्टिकल का, यील्ड होता है। ओके, एक ड्राइव यहाँ पे लगा होता है, is the power unit which spins the rotor holding cells. जो रोटर होल्डिंग सेल्स हैं या फिर ट्यूब है उनको स्पिन करने का काम कौन करता है, ये ड्राइव लगी होती है वो इस रोटर को या फिर ट्यूब्स को, क्योंकि ट्यूब भी रोटर के अंदर लगी होती है और जब रोटर घूमेगा तभी ट्यूब भी घूमती है ना, दैट्स वाई तो ड्राइव इसको स्पिन करने का काम करवाती है, which contain the solution of molecules और सस्पेंशन ऑफ पार्टिकल। यानी कि ये रोटर होल्डिंग सेल्स है, इनके अंदर क्या होता है, ट्यूब्स के अंदर क्या होता है, सॉल्यूशन ऑफ मॉलिक्यूल्स होता है। ओके, इसके अलावा हमने देख लिया भाई एक रोटर लगा हुआ है, एक ड्राइव भी लगी हुई है, ठीक है, इंटरचेंजेबल इलेक्ट्रिक ड्राइव लगी होती है और रोटर लगा होता है। इसके अलावा भी और क्या-क्या चीज़ें इसके अंदर Instrumentation में लगी होती हैं। एनालिटिकल रोटर लगा होता है, ठीक है, फोर सेल तक का, और टेम्परेचर डिवाइस लगा होता है जो कि कंट्रोल करता है zero degree Celsius to forty degree Celsius तक के टेम्परेचर को। Cells with thickness covering a factor of ten, ये, ये वाला सेल्स मतलब वो जो बैटरी में सेल डलता है इस टाइप का सेल, इसमें थिकनेस वाला सेल लगा होता है, ठीक है, वो दस फैक्टर तक को कवर करता है। The Weiss quartz window permitting several cells to be used simultaneously. इसमें ये वीज क्वार्ट्ज विंडो लगी हुई होती है, ये भी एक पार्ट है इसका Instrumentation का अल्ट्रा सेंट्रीफ्यूज के अंदर। ओके, साथ ही साथ टेम्परेचर सिस्टम अलाउ करता है the control of temperature in the system as heat production is common during the operation of ultracentrifugation of high speed. क्योंकि ultracentrifugation में क्या होता है भाई, रोटर जो है वो बहुत ज़्यादा स्पीड में रोटेट करता है, तो वहाँ पे बहुत ज़्यादा हीट का प्रोडक्शन होगा। उस हीट के प्रोडक्शन को कंट्रोल करने के लिए टेम्परेचर सिस्टम अलाउ करता है उस टेम्परेचर को कंट्रोल करने के लिए। यहाँ पे मतलब वो रेफ्रिजरेटर वा, वाला पॉइंट आता है कि यहाँ पे इसके अंदर एक रेफ्रिजरे सॉरी रेफ्रिजरेटर भी लगा होता है। ओके, और क्या क्या लगा होता है भाई, Analytical ultracentrifuge also has a two-dimensional comparator with a printing desk calculator. द्विआयामी ऐसे कंपैरेटर यहाँ पे टू डायमेंशनल कंपैरेटर लगा होता है, और इसके साथ ही साथ प्रिंटिंग डेस्क कैलकुलेटर यहाँ पे होता है, इंटरफेरेंस होता है, अब्जॉर्प्शन ऑप्टिकल सिस्टम होती है। ये तीन टाइप के ऑप्टिकल सिस्टम होते हैं।
इंटरफेरेंस, अब्जॉर्बेंस और calculator. Okay, the optical system are necessary for the real time analysis of molecules. जो मॉलिक्यूल्स है उनका रियल टाइम एनालिसिस करने के लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी क्या है? ऑप्टिकल सिस्टम है। ओके, साथ ही साथ एक gradient forming device hand refractor है, वो भी इसके अंदर पाई जाती है, यानी लगी होती है। रिकॉर्डिंग स्पेक्ट्रो फोटोमीटर भी इसमें लगा होता है with flow cell and fraction collector might also be present in preparative ultracentrifuge. साथ ही साथ एक फ्रैक्शन कलेक्टर भी यहाँ पे यूज़ किया जाता है प्रीपेरेटिव अल्ट्रा सेंट्रीफ्यूज जो मशीन है उसके अंदर, ठीक है। तो ये सारा का सारा किसका पार्ट था? Instrumentation का पार्ट था, जिसके अंदर ये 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 सारी चीज़ें जो है वो लगी होती है। और सबसे मेन चीज़ क्या भाई? रोटर है और ड्राइव है और टेम्परेचर डिवाइस है, टेम्परेचर कंट्रोल करने वाली डिवाइस है जिसको हम रेफ्रिजरेटर के नाम से जान सकते हैं, ठीक है, जो कि कूलिंग करने का काम करती है, हीट को कंट्रोल करने का काम करती है। साथ ही साथ ऑप्टिकल सिस्टम बहुत ज़्यादा नेसेसरी है ताकि मॉलिक्यूल का एनालिसिस हम रियल टाइम में कर सकें, ठीक है। तो ये चार पांच पॉइंट जो है वो मेन मेनली आप अपने माइंड में रखना, बाकी पढ़ना तो सारा ही है कि कौन कौन से चीज़ें जो है वो अल्ट्रा सेंट्रीफ्यूज मशीन के अंदर लगी होती है। <clears throat> सॉरी, सो नेक्स्ट हम देखते हैं प्रोसीजर के बारे में। क्या प्रोसीजर होता है? The process operating an ultracentrifuge might differ depending on whether it is analytical ultracentrifuge or a preparative ultracentrifuge. मतलब डिफर करता है भाई क्या प्रोसीजर होगा कि, कि एनालिटिकल अल्ट्रासेंट्रीफ्यूज है या प्रिपेरेटिव अल्ट्रासेंट्रीफ्यूज है, क्योंकि दोनों का ही प्रोसीजर थोड़ा बहुत अलग होता है, ठीक है। क्योंकि एनालिटिकल में तो हम क्या देखते हैं कि एनालिटिकल में जब ऑपरेशन चल रहा होता है, जब पूरा प्रोसेस चल रहा होता है, तभी मॉलिक्यूल्स का क्या एनालिसिस है वो हम डिटेक्शन सिस्टम पे देख रहे होते हैं। जबकि प्रिपेरेटिव अल्ट्रा सेंट्रीफ्यूज में क्या होता है कि जब पूरा प्रोसेस कंप्लीट हो गया उसके बाद में क्या-क्या उसकी मॉलिक्यूल्स के बारे में जो भी डिटेल है वो लास्ट में हमें पता चलती है, ठीक है। तो सबसे पहले हम एनालिटिकल अल्ट्रा सेंट्रीफ्यूगेशन की प्रोसेस के बारे में देखेंगे कि क्या-क्या स्टेप्स हम फॉलो करते हैं पूरा प्रोसेस करने के लिए, ठीक है। तो सबसे पहले हम सैंपल लेते हैं, एक स्मॉल सैंपल साइज लेंगे। साइज कितना होगा? 20 टू 120 एम एम क्यूब का होगा, जो कि analytical cells to be placed inside the ultracentrifuge, जो कि अल्ट्रा सेंट्रीफ जो एनालिटिकल अल्ट्रा सेंट्रीफ्यूज मशीन है उसके अंदर हमारे स्मॉल सैंपल साइज को हम प्लेस कर देते हैं सबसे पहले, ठीक है।
तो यहाँ पे the ultracentrifuge is then operated that the centrifugal force cause a migration of the randomly distributed biomolecules through the solvent radially outward from the center of rotation. सबसे पहले हमने सैंपल लिया और उसको मशीन के अंदर क्या कर दिया, प्लेस कर दिया। अब वहाँ पे हम क्या अप्लाई करेंगे, सेंट्रीफ्यूगल फोर्स अप्लाई करेंगे। और ये सेंट्रीफ्यूगल फोर्स क्या करेगा, जो हमारे ट्यूब के अंदर सैंपल है उसके अंदर जो मॉलिक्यूल्स है जो कि रैंडमली वहाँ पे डिस्ट्रीब्यूटेड हैं सॉल्वेंट में, ठीक है, उनको आउटवर्ड रोटेशन करेगा। जैसे कि ये हमारा ट्यूब है, ये ए, यहाँ पे सेंटर है, ये आउटवर्ड ऐसे आउटवर्ड जो है वो क्या करेगा, आ, रोटेट करेगा और मॉलिक्यूल्स जो है वो बाहर की साइड में आ, आते जाएँगे, ठीक है। The distance of the molecules from the center is determined through the Schlieren optical system. ये जो डिस्टेंस है मॉलिक्यूल का सेंटर से, इसको डिटरमाइन करने के लिए हम किसका यूज़ करते हैं, स्लीरन ऑप्टिकल सिस्टम का यूज़ करते हैं। किसके अंदर, एनालिटिकल ultracentrifugation के अंदर, ठीक है। किसी भी मॉलिक्यूल का सेंटर से, किसी ये सेंटर है और इससे किसी भी मॉलिक्यूल का कितना डिस्टेंस है, इसको अगर हमें डिटरमाइन करना है तो हम स्लीरन ऑप्टिकल सिस्टम का यूज़ करते हैं, ठीक है। I hope सबको समझ में आ गया होगा। फिर यहाँ पे एक ग्राफ ड्रॉन होता है, किसके बीच में, एक तो सॉल्यूट कंसंट्रेशन के बीच में और द स्क्वायर्ड रेडियल डिस्टेंस के बीच में, कि उसका सॉल्यूट का कंसंट्रेशन कितना है और जो रेडियल डिस्टेंस है, ठीक है, वो कितना है, उन दोनों के बीच में क्या होगा, एक एक ग्राफ ड्रॉ होगा, ठीक है। From the center of rotation based on which the molecular mass is determined. और इस ग्राफ के बेस पे हम किसी भी मॉलिक्यूल के मास को डिटरमाइन कर सकते हैं कि उसका मास कितना है, ठीक है। तो ये था हमारा अल्ट्रा एनालिटिकल ultracentrifugation के बारे में कि क्या प्रोसेस होता है। सबसे पहले हमने सैंपल को लिया, उसको अल्ट्रा सेंट्रीफ्यूज के अंदर प्लेस कर दिया। सैंपल इतने साइज़ का हो सकता है। उसके बाद में इसके ऊपर सेंट्रीफ्यूगल फोर्स अप्लाई किया और यहाँ पे जो रैंडमली डिस्ट्रीब्यूटेड मॉलिक्यूल्स थे वो माइग्रेट कर गए और जो solvent radially outward from the centre of the rotation, यानी कि जो सॉल्वेंट है इस तरह से बाहर की साइड में क्या कर रहा है, आउटवर्ड मूव करेगा इस सेंट्रीफ्यूगल फोर्स की वजह से। और यहाँ पे एक स्लीरन ऑप्टिकल सिस्टम लगा होता है जिसकी वजह से किसी भी मॉलिक्यूल का इस सेंटर से, ठीक है, यहाँ तक कितना डिस्टेंस है बाहर की साइड में, उस डिस्टेंस को हम क्या कर सकते हैं, डिटरमाइन कर सकते हैं। और एक ग्राफ ड्रोन होता है किस किस के बीच में, सॉल्यूट कंसंट्रेशन और रेडियल डिस्टेंस के बीच में, ठीक है।
कि सेंटर से उसका कितना रेडियल डिस्टेंस है और सॉल्यूट का कंसंट्रेशन कितना है, उन दोनों के बीच में एक ग्राफ ड्रॉ होगा और उसके बेस पे हम किसी भी मॉलिक्यूल के मास को डिटरमाइन कर सकते हैं। ये था एनालिटिकल ultracentrifugation का प्रोसेस। नेक्स्ट हम देखते हैं प्रीपैरेटिव ultracentrifugation का प्रोसेस। उसमें भी ये दो टाइप का होता है, Density Gradient ultracentrifugation और Differential centrifugation. इसको हम Density Gradient ultracentrifugation भी बोल सकते हैं और Differential ultracentrifugation बोल सकते हैं, वो ज़्यादा सही रहेगा। सबसे पहले हम Density Gradient centrifugation के बारे में देखते हैं। इसमें क्या होगा भाई, in preparative ultracentrifuge using density gradient, एक density gradient has to be prepared. इसके अंदर हमें Density Gradient को प्रिपेयर करना होता है। सबसे पहले मान लो हमारे पास में ये एक ट्यूब है, ठीक है, और इसके अंदर हम क्या कर लेंगे, Density Gradient तैयार कर लेंगे। मतलब यहाँ ये वाला जो लेवल है इसका डेंसिटी अलग होगा एक ही ट्यूब में, और ये वाला जो लेवल है इसका डेंसिटी अलग होगा और इसका डेंसिटी अलग होगा, ठीक है। तीन, एक ही ट्यूब में तीन अलग-अलग लेवल वाले में डेंसिटी अलग-अलग है। ये हमने क्या कैसे करेंगे, for this layer of less concentrated sucrose is applied over a layer of more concentrated sucrose which create a sucrose density gradient. जो जहाँ पे बहुत ज़्यादा कंसंट्रेशन है सुक्रोज का, उस लेयर के ऊपर हम क्या कर देंगे, एक लेस कंसंट्रेटेड सुक्रोज की लेयर को अप्लाई कर देंगे, जिसकी वजह से सुक्रोज का Density Gradient तैयार हो जाएगा। कई ऐसे भी अल्ट्रा सेंट्रीफ्यूज होते हैं जिसके अंदर ग्रेडियंट फॉर्मिंग डिवाइस लगी होती है और वो खुद ही ग्रेडियंट को तैयार कर लेती है, बना लेती है, ठीक है। अगर नहीं बना, नहीं लगी ऐसी डिवाइस तो हम सुक्रोज का लेयर अप्लाई करके उसको बना लेते हैं ग्रेडियंट को। अब सैंपल को हम इसके अंदर प्लेस करेंगे। अब <clears throat> सेंट्रीफ्यूज ट्यूब के अंदर ओवर द ग्रेडियंट, ठीक है। अब इसके अंदर हमने क्या कर दिया भाई, अपना सैंपल को डाल दिया, प्लेस कर दिया। अब यहाँ पे क्या होगा, रोटर जो है वो, अ, रोटेट करेगा। अब लेकिन आगे जाके जो हमने सैंपल डाला है उसका कॉन्सेंट्रेशन या उसका Density Gradient क्या है, उसके हिसाब से, उस डेंसिटी के हिसाब से ये अपने अपने लेवल में आके रुक जाएँगे। जैसे ये हमारा ट्यूब है, ये हमने लेवल तैयार किया था और ये हमने सैंपल डाला और सैंपल का डेंसिटी कितना है, मान लो सैम वन टू थ्री ये हो गया।
सैंपल का डेंसिटी अगर थ्री है, ठीक है, तो ये यहाँ पे आके रुक जाएगा। सैंपल का डेंसिटी अगर टू है तो वो यहाँ आके रुक जाएगा, और सैंपल का डेंसिटी अगर वन है तो वो यहाँ आके रुक जाएगा, ठीक है। इस तरह से सैंपल जो है वो सैंपल के जो मॉलिक्यूल्स है, सॉरी मॉलिक्यूल्स जो है वो सेपरेट हो जाते हैं। तो temperature and time are set in the ultracentrifuge before the process started. इसके अंदर सब मतलब जब प्रोसेस स्टार्ट होगा उससे पहले ही हम टेम्परेचर और टाइम को सेट कर देते हैं अल्ट्रा सेंट्रीफ्यूज के अंदर, और लिड को हम क्लोज कर देते हैं और प्रोसेस हमारी स्टार्ट हो जाती है, ठीक है। लिड मतलब वो उस, हमने मशीन के अंदर एक ढक्कन सा देखा था ना, वो ढक्कन पूरा बंद कर दिया जाता है और जो रोटेटर है उसके अंदर ट्यूब्स जो है वो रखने के लिए प्लेस होता है, वहाँ पे हम उन ट्यूब्स को रख देते हैं और ट्यूब के अंदर हमारा क्या होता है, सैंपल होता है। The particle travel through the gradient until they reach a point at which their density matches the density of the surrounding medium. जैसे कि मैंने बताया था अभी कि यहाँ पे इस ट्यूब में क्या होता है, मीडियम सेट हो गए, जहाँ पे किसी मॉलिक्यूल का डेंसिटी मैच होगा उस डेंसिटी वाले लेवल में वो वहाँ पे जाके रुक जाएगा, ठीक है। The fraction are removed and separated obtaining the particles as isolated unit. जो फ्रैक्शन है वो रिमूव कर लिए जाएंगे या सेपरेट कर लिए जाएंगे और पार्टिकल्स को क्या कर लेंगे, आइसोलेट कर लेंगे। तो ये पूरा प्रोसेस था Differential centrifugation का कि उसमें लेवल्स तैयार करते हैं, यानी डेंसिटी का ग्रेडियंट तैयार करते हैं और मॉलिक्यूल का जो भी डेंसिटी है वो जहाँ मैच होगा वो वहाँ पे जाके रुक जाएगा। नेक्स्ट हमारा Differential centrifugation. Differential centrifugation में क्या होगा गाइस, यहाँ पे हम लेवल तैयार कर रहे थे लेकिन यहाँ पे हमारा जो मीडियम होगा वो बफर कंटेनिंग होगा और एक जैसा ही होगा, मतलब ऐसा नहीं कि अलग-अलग लेवल पे अलग-अलग डेंसिटी है, यहाँ पे बफर कंटेनिंग मीडियम होगा और होमोजेनाइज्ड होगा, यानी इसकी मतलब समान होगा एक तरह से पूरा का पूरा मीडियम। लेकिन यहाँ पे सेपरेशन कैसे होगा मॉलिक्यूल्स का, यहाँ पे सेपरेशन ये होगा कि जो डिफरेंस क्रिएट होगा सेंट्रीफ्यूगल फोर्स के अंदर और स्पीड अलग-अलग होगी रोटेशन की, ओके, उसके बेस पे यहाँ पे क्या होगा, जो मॉलिक्यूल्स हैं उनका सेपरेशन हो जाएगा। The sample is then placed in the centrifuge tube. सबसे पहले हमने क्या किया, मीडियम तैयार कर लिया भाई, बफर कंटेनिंग मीडियम है और होमोजेनाइज्ड मीडियम है। अब यहाँ पे हमने सेंट्रीफ्यूग ट्यूब के अंदर हमारा सैंपल को प्लेस कर दिया और इसको एक पर्टिकुलर सेंट्रीफ्यूगल फोर्स पे हमने ऑपरेट किया, एक पर्टिकुलर टाइम, एक स्पेसिफिक टाइम पे और एक पर्टिकुलर टेम्परेचर के ऊपर। ओके, ये बहुत इंपॉर्टेंट है पर्टिकुलर सेंट्रीफ्यूगल फोर्स के ऊपर, क्योंकि फोर्स का अलग अलग फोर्स यहाँ पे यूज़ किया जाता है और स्पीड भी अलग अलग होती है। By the end of this operation, ये ऑपरेशन के एंड में क्या होगा, एक पैलेट क्रिएट हो जाएगी। अब मान लो ये ट्यूब है और यहाँ पे पैलेट क्रिएट हो गई, यानी कि जो हैवी मॉलिक्यूल्स थे वो यहाँ आके जम गए, इस तरह से हम बोल सकते हैं, ठीक है। बॉटम के अंदर एक ट्यूब में बॉटम में एक पैलेट क्रिएट हो गई which is separated from the supernatant, जो कि ये फ्लोट कर रहा होता है ना यहाँ पे, इसको हम सुपरनेटेंट बोल देते हैं और ये इसको बोलते हैं नीचे जो जम जाता है उसको हम पैलेट बोलते हैं। तो सुपरनेटेंट से पैलेट जो है वो अलग हो गई। तो सुपरनेटेंट को हमने क्या कर लिया, नए सेंट्रीफ्यूज ट्यूब में डाल दिया। अब ये तो इस यहाँ पे सेपरेट हो गया और ये एक और ट्यूब ली हमने और ये ऊपर वाला सुपरनेटेंट है, यानी जो तैर रहा है यहाँ पे फ्लोट कर रहा है, उसको हमने दूसरी ट्यूब में डाल दिया, ठीक है। अब हमने क्या किया, नई जो ट्यूब में हमने सुपरनेटेंट को डाला था, अब उसको एक अनदर स्पीड पे, एक पर्टिकुलर टाइम पे, एक पर्टिकुलर टेम्परेचर पे क्या किया, वापस से सेंट्रीफ्यूगल फोर्स अप्लाई किया और ऑपरेशन स्टार्ट किया। अब फिर से क्या होगा कि जो सुपरनेटेंट है वो वापस सेपरेट हो जाएगा और पैलेट फॉर्म हो जाएगी। और इस तरह से इस प्रोसेस को तब तक करेंगे, this steps are continued until all particles are separated from each other. मतलब जब तक सारे पार्टिकल एक दूसरे से अलग नहीं हो जाते तब तक हम इस पूरी प्रोसेस को, इन सारे स्टेप्स को वापस करते रहेंगे, ठीक है। The particles can then be identified by the testing for indicator that are unique to the specific particle. अब पार्टिकल को जब हमें आइडेंटिफाई करना है तो हम ए, टेस्ट करते हैं इंडिकेटर से जो कि स्पेसिफिक होते हैं किसी भी पार्टिकल के लिए, यूनिक होते हैं, ठीक है। मतलब इंडिकेटर्स का यूज़ करेंगे पार्टिकल्स को आइडेंटिफाई करने के लिए और वो इंडिकेटर जो है किसी भी पार्टिकल के लिए यूनिक होगा। नेक्स्ट पॉइंट हमारा यूजेस ऑफ ultracentrifuge. Ultracentrifuge के क्या क्या यूजेस होते हैं, इतना सारा पढ़ लिया, क्यों कर रहे हैं ये सारी प्रोसेस ये भी तो पता होना चाहिए। सो प्रीपेरेटिव अगर ultracentrifugge की बात करें तो इसको हम बायोलॉजी के अंदर यूज़ करते हैं। और a pelleting fraction of cell organelles, जो भी सेल ऑर्गेनल्स हैं उनके पैलेटिंग फ्रैक्शन के लिए, जैसे कि माइटोकॉन्ड्रिया हो गया, राइबोसोम हो गया और वायरस हो गए, इन सब सारे सेल ऑर्गेनल्स के पैलेटिंग फ्रैक्शन के लिए हम यूज़ करते हैं प्रीपेरेटिव ultracentrifugge का। Density Gradient centrifugation को यूज़ किया जाता है caesium salt gradient for the separation of nucleic acid like DNA और आरएनए। न्यूक्लिक एसिड जैसे डीएनए और आरएनए हो गया, इनके सीजियम साल्ट ग्रेडियंट को सेपरेट करने के लिए हम Density Gradient centrifugation का यूज़ करते हैं। एनालिटिकल ultracentrifugge की अगर बात करें तो ये अलाउ करता है detection and characterization of macromolecular conformational changes due to the changes in pH, temperature and other environmental factor.
जब पीएच चेंज हो रहा हो, टेम्परेचर चेंज हो रहा हो, एनवायरमेंटल फैक्टर चेंज हो रहे हो, उस टाइम पे जो कन्फर्मेशनल चेंजेज है किसके मॉलिक्यूलर सॉरी मैक्रोमोलिक्यूल्स जो है उस टाइम पे उनके कैरेक्टरिस्टिक्स क्या है उनको डिटेक्ट करने के लिए हम इसका यूज़ करते हैं। किसका? एनालिटिकल अल्ट्रा सेंट्रीफ्यूज का। ए you see, A you see किसके लिए यूज़ किया गया है? एनालिटिकल अल्ट्रा सेंट्रीफ्यूज के लिए यूज़ किया गया है। हमको अलाउ करता है determination of stoichiometries of various macromolecules like molecular mass, size and E T C. जैसे मैक्रोमोलिक्यूल्स हैं उनके मॉलिक्यूलर मास का पता कर सकते हैं, उसकी साइज़ क्या है उसका पता कर सकते हैं। किसकी मदद से? एनालिटिकल अल्ट्रा सेंट्रीफ्यूज की मदद से। इसके अलावा और को क्या क्या यूजेस हो सकते हैं भाई? Analytical ultracentrifuge are also help to differentiate between the assembly and disassembly of various biomolecular complexes. बहुत सारे बायोमोलिक्यूलर कॉम्प्लेक्सेस होते हैं, उनको असेंबल करना और डिसेंबल करना दोनों में डिफ्रेंशिएट करने के लिए हम क्या करते हैं, मतलब मान लो कोई भी दो मॉलिक्यूल्स हैं भाई, ठीक है, डिफरेंट डिफरेंट टाइप के बायोमोलिक्यूल्स हैं, उनको हमें सेपरेट करना है या फिर उनको हमने असेंबल करना है या डिसेंबल करना है। मतलब असेंबल मतलब उसको संयोजित करके रखना है या फिर डिसेंबल मतलब उसको सेपरेट करके रखना है। तो उन दोनों ही चीज़ों के लिए हम ए you see का यूज़ कर सकते हैं। Ultracentrifuges are also used in the determination of densities of various sorry, macromolecules. अगर हमें किसी भी मैक्रोमोलिक्यूल्स की डेंसिटी के बारे में पता करना है तो हम अल्ट्रा सेंट्रीफ्यूज का यूज़ कर सकते हैं। Beside it also allow the purification of various biological curd crude extracts. और बहुत सारे बायोलॉजिकल मॉलिक्यूल्स जो होते हैं उनके प्यूरिफिकेशन के लिए भी हम अल्ट्रा सेंट्रीफ्यूज का यूज़ कर सकते हैं। तो ये था, ये थे सारे के सारे अल्ट्रा सेंट्रीफ्यूज के यूजेस कि कहाँ कहाँ पे हम उसको यूज़ कर सकते हैं। और मेन यूज़ क्या होता है इसका कि हम कोई भी मॉलिक्यूल है, कोई भी बायोमोलिक्यूल है, ठीक है, उनके सेपरेशन के लिए हम इसका यूज़ करते हैं अल्ट्रा सेंट्रीफ्यूज का। लास्ट पॉइंट है इस टॉपिक का, वो है प्रिकॉशंस। कि ultracentrifugation का जो पूरा प्रोसेस है बहुत ही सेंसिटिव है, ठीक है, तो इस वजह से हमें बहुत सारी सावधानियाँ बरतनी चाहिए। और वो क्या-क्या हो सकती है भाई, जब हम अल्ट्रा सेंट्रीफ्यूज को रन कर रहे हों तो हमें मैन्युफैक्चरर्स मैनुअल को मतलब फॉलो करना चाहिए। एक मैन्युफैक्चर मैनुअल तैयार किया जाता है जब किसी भी मशीन को बनाया जाता है कि उसको यूज़ करते टाइम कैसे यूज़ करना चाहिए, क्या क्या ध्यान रखना चाहिए, वो पूरा मैनुअल में लिखा होता है, उस चीज़ को फॉलो करना चाहिए, ठीक है। The rotor should be handled carefully and should be routinely observed for signs of corrosions and cracking. Rotor को बहुत ही केयरफुली हैंडल करना चाहिए और हमेशा मतलब रूटीन के अंदर ये चेक करना चाहिए कहीं उसमें कोरोजन तो नहीं हो रहा, कहीं उसमें क्रैकिंग तो नहीं हो रही, मतलब डेली रूटीनली ये चेक करना चाहिए कि रोटर के बारे में, ठीक है, कि वो ख़राब तो नहीं हो रहा है। While adding the tubes into the rotors, जब हम रोटर के अंदर ट्यूब को ऐड करते हैं तो volume of sample in the tube should be the equal. मतलब जब हम रोटर के अंदर ट्यूब को ऐड करेंगे तो जो सैंपल का वॉल्यूम है ट्यूब्स के अंदर वो इक्वल होना चाहिए सब में। The number of tube added to an ultracentrifuge should always be balanced. जो ट्यूब का नंबर है ultracentrifugage के अंदर वो बैलेंस होना चाहिए। अगर वो बैलेंस नहीं है, अगर सैंपल इनफ नहीं है, अवेलेबल नहीं है, तो उसके अंदर हम क्या डाल सकते हैं, डिस्टिल्ड वाटर जो है वो भी हम उसके अंदर एडजस्ट कर सकते हैं। The rotor speed should not exceed the assigned value. जो भी असाइंड वैल्यू है उससे ज़्यादा रोटर का स्पीड नहीं होना चाहिए। The lid of the chamber should always remain close during the operation. जो वो रोटर लगा वो होता है और उसके अंदर वो ट्यूब्स वाला चैम्बर लगा होता है, ठीक है, उसके ऊपर एक ढक्कन सा लगा होता है, उस ढक्कन को क्लोज कर देना चाहिए जैसे ही हम ऑपरेट करते हैं ultracentrifugage को, ठीक है। To avoid damage in the rotor, manufacturers guide of rotor care and management should be followed. Rotor का डैमेज ना हो इस वजह से जो मैन्युफैक्चरर गाइड होते हैं रोटर के बारे में, उसकी केयर के बारे में, उसके मैनेजमेंट के बारे में, वो सारे के सारी चीज़ें जो है वो फॉलो की जानी चाहिए। तो ये सारी की सारी प्रिकॉशंस थी, सावधानियाँ थी जो कि हमें ध्यान रखना चाहिए ultracentrifugation का जो पूरा प्रोसेस कर रहे हैं, ऑपरेट हम पूरा प्रोसीजर कर रहे हैं उस टाइम में, ठीक है, क्योंकि ये बहुत ही लार्ज एक मशीन है, बहुत ही स्मॉल मॉलिक्यूल्स को सेपरेट करने के लिए यूज़ में ली जाती है और बहुत एडवांस लेबोरेटरीज है वहाँ पे मैक्सिमम इसको ऑपरेट किया जाता है, ठीक है। ये जो मशीन है और यहाँ पे तो देखो, यहाँ पे तो हमें सारा एनालिटिक्स मिल जाएगा, जो भी प्रोसेस हो रहा है उसका टेम्परेचर क्या है, वो सब सेट कैसे करना है, ये सारी की सारी चीज़ें। और ये होता है लिड, जिसको हम बोल रहे हैं कि भाई क्लोज कर देना चाहिए ऑपरेशन के टाइम में, है ना, पूरा जो प्रोसीजर हो रहा है। और इसके नीचे यहाँ पे, ये अंदर की साइड में बता रही हूँ, यहाँ पे जो हमारा रोटर लगा है और रोटर के ऊपर क्या लगा है भाई, यहाँ पे ऐसे ऐसे ट्यूब्स लगे हैं, ऐसे ट्यूब चेम्बर लगे हैं। और इन ट्यूब चेम्बर के अंदर हम क्या कर देते हैं, अपने सैंपल को ट्यूब के अंदर भर के इनके अंदर डाल देते हैं, ठीक है। अब इन ट्यूब्स के अंदर भी लाइक इक्वल सैंपल लोडेड होना चाहिए। मान लो इस ट्यूब में तो बहुत कम है और इसमें बहुत ज़्यादा है, इस तरह से नहीं होना चाहिए।
अगर मान लो हमारे पास में सैंपल इतना अवेलेबल नहीं है तो हम उसके अंदर क्या करेंगे, मान लो इतना ही सैंपल अवेलेबल है कि हमने इन चारों में कर दिया, अब ये दो पूरी तरह से खाली हो गई तो यहाँ पे हम इसको डिस्टिल्ड वाटर से भर देंगे, ठीक है, ताकि वो बैलेंस बना रहे। तो ये कुछ मेन मेन पॉइंट्स थे गाइज। आई होप ये वीडियो आपके लिए यूजफुल रहा होगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक कर देना, शेयर कर देना अपने दोस्तों के साथ में या फिर अपने क्लास के ग्रुप के साथ में। और चैनल को अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं करा है तो सब्सक्राइब भी कर लेना और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलना ताकि नेक्स्ट वीडियो जब भी आए तो आपको अपडेट मिल जाए। Thank you so much guys.